हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा निकाली गई नई भर्ती के बारे में, जिसमें कि यहाँ पर देख पा रहे होंगे forest guard की भर्ती है और रेवेन्यू सब इंस्पेक्टर की भर्ती है जिसका फॉर्म भरा जा रहा है। जहाँ तक forest guard की बात है तो यहाँ पर 21/10/2022 से ये फॉर्म भरना शुरू हो गया है और 11/11/2022 तक इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर लिंक दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो पूरा फॉर्म खुल जाएगा और उसको आप कंप्लीट कर पाएंगे। दूसरा पटवारी लेखपाल यानी रेवेन्यू सब इंस्पेक्टर की जो भर्ती आई हुई है, इसका 14/10/2022 से फॉर्म भरना शुरू हो गया है और 4/11/2022 तक इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर लिंक दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो ऑफिशियल साइट पर पहुँच जाएंगे। इसका लिंक भी हमने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पर क्लिक करके आप डायरेक्ट ऑफिशियल साइट पर जा सकते हैं। आगे बढ़ें, इसके बारे में डिटेल में बात करें उससे पहले एक छोटा सा अपडेट्स आप लोगों को दे देते हैं। अगर आप मैथमेटिक्स में कमज़ोर हैं यानी आप मैथ के सवाल नहीं लगा पाते हैं तो यहाँ पर लाइव क्लासेस चला जाता है। एक चैनल है आपका, यहाँ देख सकते हैं R D live special math जो है क्लासेस है, यहाँ आप देख सकते हैं। उसका लिंक हमने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पर क्लिक करके इस चैनल पर जा सकते हैं। यहाँ पर आपको लाइव क्लासेस प्रोवाइड किया था जो कि एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, तो इसको आप चाहें तो सब्सक्राइब कर लें और यहाँ पर अपनी स्टडी को अच्छे से कर सकते हैं। यहाँ पर मैथ को बहुत अच्छे तरीके से समझाया जाता है ताकि हर तरह के कैंडिडेट्स आसानी से उसको समझ सकें, सवाल को लगा सकें। तो अगर आपकी मैथ कमज़ोर है, रीजनिंग कमज़ोर है, तो आप दोनों के लिए यहाँ पर इस साइट पर जा करके आप इसको ज़रूर लाइव क्लास किया करें। आ, इसका लिंक हमने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पर जा करके आप सीधे चैनल पर पहुँच जाएंगे। और इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि जब भी इसका लाइव क्लास स्टार्ट हो तो उसको आप ज्वाइन कर सकें। चलिए फ्रेंड्स, हम देख लेते हैं उत्तराखंड में जो forest guard की भर्ती है उसमें कौन लोग फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा है, हर चीज़ डिटेल में देख लेते हैं। तो आ, सबसे पहले यहाँ देख सकते हैं कि आ, ये जो नोटिफिकेशन आया है इसको आप ध्यान से रीड कर लीजिएगा। लिंक हमने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है टेलीग्राम चैनल का, वहाँ पर आप जा करके इसको डिटेल में रीड कर लीजिएगा। हम यहाँ पर मेन मेन चीज़ों को देख रहे हैं। यहाँ पर टोटल पोस्ट जो है 894 यानी आठ सौ चौरानवे पदों पर यह भर्ती आई हुई है। और इसके लिए जो है समूह गा के अंतर्गत कह सकते हैं ये पद आया हुआ है जो कि उत्तराखंड के कैंडिडेट्स ही अप्लाई करेंगे, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। अगर आप उत्तराखंड से संबंधित हैं तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसमें 21,700 से लेकर के 69,100 तक आपको पेमेंट मिलने वाला है। लेवल थ्री का जॉब है। इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो बारहवीं पास होना चाहिए। आप कहीं से टेन प्लस टू कर रखे हैं पूरे ऑल ओवर इंडिया से तो अब इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन ये ध्यान रखना है कि आप आ, वही कैंडिडेट्स इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे जो उत्तराखंड से संबंधित होंगे। यहाँ पर हाइट की बात करें तो अगर पुरुष हैं तो 163 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए मिनिमम, और महिला हैं तो 150 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। और चेस्ट का एक्सपेंशन 5 सेंटीमीटर होना चाहिए, सीना फुलाएँ तो आपका 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन होना चाहिए।
आयु सीमा की बात करें तो यहाँ पर एक जुलाई 2022 को आपकी एज कम से कम 18 साल और मैक्सिमम 28 साल होना चाहिए, यानी 18 साल से 28 साल के जनरल कैंडिडेट्स इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी में आते हैं, जैसे ओबीसी हैं, एससी एसटी हैं या ईडब्ल्यूएस हैं, तो जो आपको छूट मिलता है अकॉर्डिंग टू लॉ वो आपको अलग से मिलेगा। शुल्क की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको कोई शुल्क नहीं देना है। अभ्यर्थियों को परीक्षा शुल्क और प्रोसेसिंग शुल्क से छूट प्रदान की गई है, यानी आपको कोई फी वगैरह नहीं भरना है, केवल फॉर्म अप्लाई कर देना है बस। फॉर्म भरने से पहले आप ये पॉइंट नंबर सेवन ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसमें बताया गया है कि कौन लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो इसको ज़रूर आप रीड कर लीजिएगा ताकि आपको किसी प्रकार का कन्फ्यूजन ना हो ये सभी पॉइंट्स। और ये एक छोटा सा अपडेट था, I hope समझ में आ गया होगा। इसका डिटेल नोटिफिकेशन आप जरूर रीड कर लीजिएगा। यदि आपके पास कोई क्वेरी है या कोई बात अभी नहीं समझ में आई तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने व्हाट्सअप नंबर दे रखा, वहाँ पर भी संपर्क करके जानकारी ले सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स को इसके बारे में जानकारी मिल सके। और चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि जब भी हम आपके लिए नए नए अपडेट्स लेकर आएँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।